इस समय chaitra navratri चल रही है। नवरात्रि के समय 9 दिनों तक माता माँ दुर्गा के 9 स्वरूपों की पूजा की जाती है। साथ ही देवी की पूजा करने से शारीरिक शांति के साथ मानसिक शांति की प्राप्ति होती है। वहीं राहु, केतु और शनि के बुरे प्रभावों से बचना है तो कुछ आसान उपाय इस समय आपको करना होगा, जिन्हें करने से इसके दुष्प्रभाव को कम किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं ज्योतिष आचार्य से कि क्या उपाय बताए गए हैं जिनसे राहु, केतु और शनिदेव के दुष्प्रभाव को कम किया जा सकता है।
navratri में राहु, केतु, शनि इत्यादि इत्यादि जो दुष्ट ग्रह हैं, इन सभी दुष्ट ग्रहों से जो भी उपद्रव या हमारे कार्यों में बाधा आती है या संकट आते हैं या हमारे जीवन में किसी भी प्रकार से इन ग्रहों के द्वारा अशुभ परिणाम यदि हमको प्राप्त होते हैं तो भगवती की साधना करने से सभी प्रकार के नवग्रहों से हमको शांति की प्राप्ति होती है। राहु, केतु, शनि द्वारा जो भी बुरे प्रभाव हैं, इन प्रभावों को कम करने के लिए हमको भगवती की आराधना करना चाहिए। सर्वप्रथम और सर्वश्रेष्ठ उपाय तो यही है कि भगवती का जो दुर्गा सप्तशती है, इसका नवचंडी दुर्गा पाठ प्रयोग करना हमको चाहिए और विधान पूर्वक इसका हवन करना चाहिए। इससे हमारे जीवन में नवग्रहों के द्वारा किसी भी प्रकार का कोई भी संकट हो तो सारे संकट भगवती की कृपा से दूर हो जाते हैं। दुर्गा सप्तशती के नवचंडी दुर्गा पाठ प्रयोग के अतिरिक्त यदि हम स्वयं करना चाहें तो भगवती का जो नवार्ण मंत्र है, उस नवार्ण मंत्र की प्रत्येक दिन 9 माला व्यक्ति को नवमी तक, एकम से लेकर नवमी तक प्रत्येक दिन करना चाहिए। इससे हमको शुभ फल की प्राप्ति होगी। शनि की साढ़े साती चल रही हो या ढैया चल रही हो तो 108 हनुमान चालीसा के व्यक्ति को पाठ रोज करना चाहिए। राम रक्षा स्त्रोत के 9 पाठ प्रतिदिन करना चाहिए। पूजन के स्थान पर एक हाथी रख करके, चांदी का हाथी हो तो ज्यादा शुभ फल की प्राप्ति होती है, तो चांदी का हाथी रख करके उसका नित्य प्रति 9 दिन तक पूजन करना चाहिए और उस हाथी के साथ भगवती महालक्ष्मी का पूजन करना चाहिए। और माता चंद्रघंटा ब्रह्मचारिणी का विधि विधान पूर्वक 9 दिन तक पूजन करने से राहु केतु के द्वारा जो भी जनित उपद्रव हैं वो सारे उपद्रव शांत हो जाते हैं। और 9 दिन तक प्रतिदिन कन्याओं का पूजन करना चाहिए। ऐसा करने से राहु, केतु, शनि के द्वारा जनित जितने भी उपद्रव संकट हैं वो सारे संकट दूर होते हैं और साथ ही साथ पूरे नवग्रहों के द्वारा हमको शुभ फल की प्राप्ति होती है।